सुभरत बत्तु तो मैं आपके हिंदी सीचेगा फिर से मैं आपके सामने उपस्तित्यु और कौन सी कहानी ले करके जो हम पिछले वीडियो में देखे थे गोपी की हाजिर जवावी जिसमें हम लोग आगे पाठ को पढ़े थे और आगे का जो है आधा पाठ है उसको मैं आप को अभी पढ़ाऊंगी तो आपका ये वह वर्ग दो है विशय हिंदी है और फिर से मैं इन सब्दोकार्थ आपको बताना चाहूंगी ताकि आपको सुन-सुन करके याद हो जाए तो चलिए मैं सब्दात को देख लेती हूं उसका फिर कहानी के आगे बढ़ूंगी मेरे सा चंसा, तारीक, अन्य, दूसरा, तंग, परेशान, आउशर, मौका, इरादा, पिशा, तो आप अपने कोपी निकालेंगे, किताब निकालेंगे और देखिए ये आपका है पाठ, पाठ, पंदरा गोपी की हाजि जवाब, इसमें बढ़ लिये थे, एक सेट जी थे, जो क्य क्या थे, वो गोपी से बहुत ही, चीड़ते थे, और गोपी नाम का विएकती था, वो कौन काम करता था, वो कपरे को रंगने का काम करता था, और वो बहुत अच्छे कपरे की रंगाई करता था, तो उसकी प्रसंसा तारीक, बहुत, मतलब कि दूर दूर तक के गावों में फैल गई थी और लोग उसकी बहुत तारीब करते हैं सेट जी को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता था और वो सोचते थे कि हम इसको कैसे तंग करें तो एक दिन उनकी पत्नी जो थी सेथानी थी वो क्या की की बोली सेट जी से कि मुझे कपरे रंग आने हैं और सेट जी त कपड़ा लेकर के गोफी के पास गहें और गोफी उनसे को बोले कि मुझे आप से मुझे कपरे रंग वाने हैं तो तुम्हारी बहुत तारीफ सुनिया तो गोफी बोले घूशनση को चिस तो नहीं सेट जी यह पीला हरा बैग नि मुझे कोई पसंद नहीं है तुम जिस कप्रे से रगना, रंग से रंगना चाहत उस रंग से लिटा हुदेना गोपी समझ गया कि सेट जी को कप्रा रंग वाना नहीं है मुझे परेशान करने का इरादा है और वो सेट जी से कप्रे लेकर के अलमारी में रख करके ताला लगा दिया अब इस काहानी को फिर आगे पड़ते हैं तो फिर आप समझ जाएंगे कि क्या हुआ वे सोच रहे थे कि आप गोपी को खुब तंग करूँगा अब सेट जी गोपी को खुब तंग करूँगा यानि कि परेशान करूँगा उन्होंने पूछा गोपी मैं इसे किस दिन लेने आऊ तो फिर सेर जी बोलते गोपी इस कपरे को लेने मैं किस दिन आँ तो चलो आप देखिए कि गोपी सेर जी को क्या जवाब देता है अब गोपी को मॉका मिला औसर कारा मतलब होता है मौका मिलना इसको आप लिखेंगे हस्ते हुए बोला कि सेट जी सोम बार, मंगल बार, गुरु बार बुद्ध बार, सुक्र बार, रवी बार, सनी बार को छोर करके किसी भी दिन आप अपने कपरे को लेने आ जाना गोपी का जवाब सुन करके सेट जी उसका मुँ ताकते रह गए, गोपी जब ऐसा जवाब दिया सेट जी को तो सेट जी उसका मुँ देखते ही ताकना का मतलब होता है देखना रह गए समझ गए कि मेरी चाल मुझ पर ही उल्टी पर गई है अब सेट जी समझ गए कि मैं जो इसके साथ चतुराई किया वो मेरे ही साथ में इस्तमान कर रहा है उन्होंने गोपी से कहा मुझे कपरा नहीं रंगवाना है सेट जी समझ गए कि गोपी बहुत हसियार है और चलाकी से मेरे बातों का वो जवाब दे रहा है लाओ मेरा कपरा मुझे वापस दे दो सेट जी बोले कि लाओ मेरा कपरा मुझे वापस दे तो मुझे कपरे नहीं रगवाना गोपी ने मुश्कराते हुए अलमारी खोली और कपरे निकाल करके सेट जी को दे दिया सेट जी कपरा ले करके चुप चाप खिसक गया है नहीं है कि वो गोपी को तर्ण करना चाहता था उन्हीं के जब आप में उसे जवाब दे दिया इस बात से इस काहनी से आप क्या सीखे तो यही सीख में लिया आपको किसी से जरना नहीं चाहिए कोई अगर अच्छा काम करेंगे तो लोग आपकी तारीफ करेंगा और आप झापकी अपकी तो किसी से जरना चाहब काम कि तो यहीं करेंगा भी करेंगे तो करेंगे तो करेंगे जरना चाहब्ते हैगे।